Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. Exemplar series में हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं full solution continuity and differentiability class twelfth का चैप्टर नंबर फाइव है। ओके वैसे ये आपको मिलेगा आपके सीबीएसई सिलेबस में क्लास ट्वेल्थ में चैप्टर नंबर फाइव में, और इसमें हम सब्जेक्टिव कॉम्पिटिटिव एवरीथिंग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो ये है चैप्टर कंटिन्यूटी एंड डिफरेंशिएबिलिटी, और इसमें सबसे पहले हम लेके चल रहे हैं short answer type question. Particularly आपके सामने हम एग्जाम्पलर प्रॉब्लम का सोल्यूशन लेकर के आए हैं, और ये लगभग हर एग्जाम के लिए ये जो बुक है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट। ओके, तो आप अगर एनडीए की तैयारी कर रहे हैं, अगर आप सीयूईटी की तैयारी कर रहे हैं, ओके, अगर आप वेरियस टीचिंग एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं, और अगर आप जो है और भी अन्य कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं, सो आई विल रिकमेंड कि आप लोग जो है इस जो मैं लेक्चर आपको डिलीवर कर रहा हूँ वो आप ज़रूर पढ़िए। मैं शॉर्ट एंड स्वीट आपको जो है क्वेश्चन आंसर डिस्कस करूँगा यहाँ पे। देखिए पहला question, examine the continuity of the function this at x equal to one. तो भाई वैसे ही पॉलिनोमियल फंक्शन है तो कंटिन्यूस तो होगा ही, है ना, क्योंकि पॉलिनोमियल फंक्शन जो होता है एवरी पॉइंट पर कंटिन्यूस होता है। बाकी चेक करने का तरीका, आपने राइट हैंड लिमिट निकाल ली है या आपने लेफ्ट हैंड लिमिट निकाल ली है, दोनों इक्वल आ रही है और फंक्शन की वैल्यू भी टू आ रही है। ओके, सो लिमिट की वैल्यू और फंक्शन की वैल्यू इक्वल है, इसलिए ये फंक्शन क्या है, कंटिन्यूस होगा at x equal to one पर। बाकी आप सॉल्व कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन है टू के आगे एक अलग फंक्शन है, टू के पीछे अलग फंक्शन। तो ये जो ऊपर वाला क्वेश्चन था ये ईजी था, ओके, ये इजी कैटेगरी का क्वेश्चन था, सिंपल क्वेश्चन। और सिंपल क्वेश्चन जो होते हैं वो सी यू ई टी में आते हैं। ओके, अगर मैं आपको बता देता हूँ कि जो सबसे सिंपल क्वेश्चन होते हैं, ultra simple question, very simple question, वो क्वेश्चन जो होते हैं सी यू ई टी के एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं। जो आपके एन डी ए लेवल के क्वेश्चन होते हैं वो आपके एन डी ए थोड़े से हार्ड लेवल के क्वेश्चन होते हैं, मतलब वो होते हैं आपके वो एन डी ए और वेरियस टीचिंग एग्जामिनेशन टेट वगैरह में या के वी एस, एन वी एस इत्यादि में पूछे जाते हैं। और जो उससे डिफ़िकल्ट क्वेश्चन होते हैं, जो मोस्ट डिफ़िकल्ट क्वेश्चन होते हैं, वो पूछे जाते हैं किसमें, आपके जे ई ई मेंस इत्यादि एग्जाम में, ओके, पूछे जाते हैं। तो तीन लेवल पे मैं यहाँ क्वेश्चंस को कराता हूँ। ये स्टार्ट करते हैं। देखिए तो पहले ये क्वेश्चन आ गया हमारे पास थ्री एक्स प्लस फाइव। अब ये फिर से सिंपल क्वेश्चन है, तो ये जो है ये सी यू ई टी लेवल का क्वेश्चन है, लेवल वन क्वेश्चन है। क्या कह रहा है देखिए, एक्स इक्वल टू टू पर कह रहा है कि चेक करना फंक्शन। तो सबसे पहले आपने लेफ्ट हैंड लिमिट निकाल ली है, तो लेफ्ट हैंड लिमिट फोर आ गई है, फिर राइट हैंड लिमिट निकाल दी है तो एलेवन आ गई है। तो ये देखिए ये डिसकंटिन्यूस होगा एक्स इक्वल टू टू पर। ओके, तो ये भी क्वेश्चन ईजी था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाँ ये क्वेश्चन थोड़ा सा मैं कह सकता हूँ कि एन डी ए लेवल का थोड़ा सा डिफिकल्टी बढ़ गई इसमें। तो लिमिट एक्स की ज़ीरो पर फाइव दी गई है और one minus cos two x upon x square, तो इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो हालांकि इसमें लेफ्ट और राइट लेके किया गया, बट ऐसा कुछ ज़रूरी नहीं है, आप सिंपल भी फार्मूला लगा के, हालांकि फिलहाल लेफ्ट की फॉर्म में देख लीजिए जीरो माइनस एच यूज़ कर लिया एक्स की जगह, और जीरो माइनस एच का स्क्वायर इसको सॉल्व कर दीजिए, Okay one minus cos two h equal to two sine square s हो जाएगा इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी? टू आ जाएगी। अब साफ़ दिख गया कि एक्स इक्वल टू ज़ीरो पर फाइव है तो मतलब कंटिन्यूस तो है ही नहीं है, क्योंकि लेफ़्ट हैंड लिमिट ही टू के इक्वल आ चुकी है। बाकी राइट हैंड लिमिट भी आपने निकाली है तो राइट हैंड लिमिट भी टू के इक्वल आ गई है। So okay so left hand right hand equal नहीं है। So this is not continuous at x equal to zero okay so easy question है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ये देखिए two x square minus three x minus two और एक्स माइनस टू तो इसको क्या करोगे आप? इसको आप ब्रेक करके भी कर सकते हो और इसमें वही लेफ़्ट और राइट करके किया गया जैसे यहाँ पे वो भी है, या आप चाहो तो इसको ब्रेक करके भी कर सकते हो तो उससे आपको इसकी लिमिटिंग वैल्यू पता चल जाएगी। ठीक है ना? यदि मैं इसको ब्रेक करके करने की कोशिश करूँ तो मल्टीप्लाई करने पर माइनस फोर सम करने पर माइनस थ्री एक्स तो क्या होना चाहिए? तो देखिए माइनस फोर और सम करने पर तो मैं इसको ऐसा कर सकता हूँ टू एक्स स्क्वायर माइनस का फोर एक्स प्लस एक्स और माइनस का two divided by x minus two. Okay, और limit x tends to two चल ही रहा है यहाँ पे, limit x tends to two, क्योंकि आपको टू पर लिमिटिंग वैल्यू, यहाँ से टू एक्स कॉमन ले तो कितना हो गया एक्स माइनस टू और प्लस वन कितना हो गया x minus two divide by x minus two, और एक्स माइनस टू आप पूरे से कॉमन ले लीजिए, कितना आ जाएगा टू एक्स माइनस का वन, और यहाँ पर कितना एक्स माइनस टू से एक्स माइनस टू कैंसिल हो गया। अब limit x tends to two है तो एक्स की वैल्यू टू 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 ज़ा फोर और माइनस वन तो आंसर कितना आया थ्री, और यहाँ पर ये टू पर फाइव आ रही है मतलब एक वैल्यू थ्री आ रही है और एक फाइव आ रही है मतलब लिमिट एग्जिस्ट नहीं करेगी। और देख लीजिए यहाँ पे अपने जो लेफ़्ट हैंड लिमिट है, एक मिनट, कोई मिस्टेक हुई है यहाँ पे क्या? हाँ मिस्टेक हुई है, टू एक्स प्लस वन है, टू एक्स प्लस वन है, सॉरी, तो टू एक्स प्लस वन है, two into two plus one that is equal to five. तो यहाँ पर लिमिटिंग वैल्यू कितनी आ चुकी है, फाइव आ चुकी है, और exact value x equal to two पर भी कितनी आ रही है, फाइव आ रही है। इसका मतलब फ़ंक्शन क्या होगा, कंटिन्यूस होगा। और बाकी इसका तरीका जो है वो देख लो, सबसे पहले left hand limit two minus पर, तो एक्स की जगह टू माइनस एच है, उसको करके इसने सॉल्व कर दिया, एच से एच कैंसिल हो गया, और फाइनली आपकी वैल्यू कितनी आ गई है, फाइव आ चुकी है लेफ्ट हैंड लिमिट। अब राइट हैंड लिमिट में x equal to two plus h रख के इसने सिंप्लीफाई कर दिया तो f two equal to five आ चुकी है। तो ये भी सिंपल क्वेश्चन है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, एक्स इक्वल टू फोर पर तो दो कॉन्सेप्ट, एक फोर प्लस एच और फोर माइनस एच, तो फोर प्लस एच पर ये जो है कितना आ जाएगा, फोर प्लस एच पर ये प्लस वन पे ब्रेक हो जाएगा, तो फोर प्लस एच पे वन बाई टू और माइनस वन बाई टू आ जाएगा, मतलब लिमिट एग्जिस्ट इसकी नहीं करेगी किसी हालत में। ओके, तो देख लीजिए four plus four minus h पे किया तो four minus h minus four, तो जीरो माइनस एच कितना हो गया, h upon minus two h हो गया ये नीचे वाला। ओके, सो कितना आ गया माइनस वन बाई टू, और राइट हैंड लिमिट तो यहाँ पर इन्होंने क्या करा है, केवल सॉरी लेफ्ट हैंड लिमिट ही निकाल ली है, और लेफ्ट हैंड लिमिट जो है फंक्शन की वैल्यू को इक्वल नहीं है, तो राइट निकालने की ज़रूरत ही नहीं है, मतलब फंक्शन कंटिन्यूस नहीं है, it is discontinuous x equal to four x cos. Question number six देखिए, क्वेश्चन नंबर सिक्स है मॉड एक्स कॉस एक्स और cos one by x, x is not equal to zero, okay, and दूसरा ज़ीरो पर ज़ीरो है, तो कंटिन्यूस है कि नहीं है। तो मॉड एक्स इक्वल टू क्या होता है, देखिए एक बनेगा जीरो प्लस एच और एक बनेगा जीरो माइनस एच, है ना। तो देखिए मॉड एक्स में अगर आप लेफ्ट हैंड लिमिट तो जीरो माइनस एच यानी कि माइनस एच का mod cos zero minus h मतलब h cos one by h. अब ये एच की वैल्यू जीरो डाल के ये जो होगा this is any value oscillating between minus one two plus one, तो इसकी वैल्यू लेफ्ट हैंड लिमिट कितनी आ जाएगी जीरो, और राइट हैंड लिमिट भी कितनी आ जाएगी zero, zero plus h cos one by h, तो इसकी वैल्यू जीरो आ जाएगी, मतलब फंक्शन क्या कंटिन्यूस है। ये थोड़ा सा आप लोग इसको देख करके एक बार करिए क्योंकि काफ़ी बार ये एग्जाम में आ चुका है और ये क्वेश्चन आई वुड लाइक ये एनडीए में आ सकता है क्वेश्चन। ओके, तो क्वेश्चन नंबर सेवन आप देख लीजिए, बिल्कुल उसी तरीके का क्वेश्चन नंबर सेवन है। लिमिट एक्स की जगह पहले ए माइनस एच रख दिया है तो भी जीरो आ गया है, और फिर एक्स के बाद में एक्स की जगह ए प्लस एच करके किया गया है तो भी आंसर कितना आ गया है, जीरो आ गया है। Okay, next question number eight NDA level का क्वेश्चन है। देखिए कैसे करेंगे, ई की power one by x plus one upon e की power one plus one by x, x is not equal to zero, okay, और एक्स इक्वल टू जीरो पर फंक्शन की वैल्यू जीरो दी गई है और जीरो पर हमको कंटिन्यूटी चेक करनी है। तो क्या करेंगे, x equal to zero minus h करके पुट किया तो जीरो माइनस एच पुट करके करने पर देखिए कुछ इस तरीके के हालात बन गए। ओके, यहाँ से सारे स्टेप देखते जाइए आराम से आप लोग, और फिर ई की power one by h, h की जगह रख दिया हमने जीरो, तो one by zero infinity, so one upon infinity plus one, answer कितना आ गया, जीरो आ गया, लेफ्ट हैंड लिमिट। अब राइट हैंड लिमिट निकालते हैं, ई की power one by x plus one upon e की पावर वन बाई एक्स, तो one upon zero plus h, one by h plus one upon e की पावर एच। अब ई की पावर वन बाई एच ऊपर से कॉमन ले लीजिए तो कितना बचेगा, ई की power minus one by h, e की power minus infinity plus one, so one upon zero plus one, कितना हो गया आंसर, वन हो गया। तो एल एच एल और आर एच एल इक्वल नहीं है, इसका मतलब फंक्शन क्या होगा, कंटिन्यूस, डिसकंटिन्यूस होगा जीरो पर। अब देखिए नेक्स्ट क्या कह रहा है, एक्स इक्वल टू वन पर कह रहा है कि चेक करना है कि कंटिन्यूटी है कि नहीं है। तो एक्स इक्वल टू वन पर देखिए ऊपर वाला जो फंक्शन है आपको वो लेफ्ट हैंड लिमिट देगा और नीचे वाला फंक्शन क्या देगा, राइट हैंड लिमिट। तो ऊपर वाले फंक्शन पर हम लेफ्ट हैंड लिमिट और फंक्शन की वैल्यू निकालते हैं। तो L H L equal to limit h tends to one minus x square by two, तो एक्स की जगह कितना हो जाए वन माइनस एच का whole square by two. Solve कर लीजिए कितनी आ गई value one by two, one plus पर वैल्यू निकालिए, वन प्लस पर देखिए two x square minus three x plus three by two, that is equals to two times of one plus h का स्क्वायर। ओके, और सॉल्व करने पर कितना हो जाएगा, minus three minus three h plus three by two, इसको सॉल्व कर दीजिए, वैल्यू कितनी आ गई वन बाई टू। तो लेफ्ट हैंड लिमिट भी आई one by two, right hand limit भी वन आई वन बाई टू, और एक्स इक्वल टू वन पर वैल्यू भी वन बाई टू ही आ रही है। यस, तो इसका मतलब जो है फंक्शन क्या है, एक्स इक्वल टू वन पर कंटिन्यूअस है। ओके, तो ये भी एक इजी क्वेश्चन है, बड़ा ही इजी क्वेश्चन, और ऐसा क्वेश्चन जो है C B S E exams में पूछा जाता है।
चलिए। अब देखिए अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर टेन कह रहा है कि x इक्वल टू वन पर इस फ़ंक्शन के क्या हालात है। तो देखिए वन माइनस और वन प्लस पर हमको इसकी देखनी वैल्यू तो वन माइनस पर हमको जो है mod of x plus x minus one तो वन की जगह हम क्या पुट कर देंगे? वन माइनस एच ओके तो mod of one minus h plus mod of one minus h minus का वन तो इसको सॉल्व करेंगे तो एच की जगह ज़ीरो तो वन का मॉड कितना हो गया? वन हो गया। फिर वन से वन कैंसिल हो गया एच की जगह ज़ीरो हो गया तो आंसर कितना आ गया? पहले का आ गया one. Second limit x tends to one minus x plus mod x plus x minus one. Okay, limit x tends to one minus mod x plus mod x minus one. तो x equal to R H L कर रहे हैं तो वन प्लस होगा एक्चुअली माइनस नहीं यहाँ पे यहाँ पे इसको प्लस करना चाहिए तो वन प्लस तो one plus h and plus one plus h minus one one से वन कैंसिल वन आ गया। सो यहाँ पर वैल्यू कितनी आ गई? वन आ गई। लेफ़्ट भी वैल्यू वन है, राइट भी वन है और आपकी फ़ंक्शन की वैल्यू भी कितनी आ रही है? वन पर आएगी वन। तो तीनों इक्वल है, इसका मतलब जो है है ना, ये जो फ़ंक्शन है x इक्वल टू वन पर क्या होगा? कंटिन्यूस होगा। और वैसे भी देखिए इसमें लिखा हुआ है, हिंट लिखा हुआ है कि every every modulus function is a continuous function at any real point. मतलब सारे के सारे जो मॉडुलस फ़ंक्शन होते हैं वो हर पॉइंट पर क्या होते हैं, वो कंटिन्यूस हुआ करते हैं। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए, कह रहा है कि अगर वो जो है x इक्वल टू फाइव पर है तो मेरे ख्याल से यहाँ पे k की वैल्यू फाइंड करनी पड़ेगी। तो x इक्वल टू फाइव पर कंटिन्यूस है मतलब left hand limit equal to right hand limit equal to function की वैल्यू। तो आप इसमें लेफ्ट हैंड लिमिट निकाल लीजिए, थ्री एक्स माइनस एट में three into five minus h minus eight मतलब कितना आ गया सेवन, और राइट हैंड लिमिट कितनी आ जाएगी, टू के ही आ जाएगी, टू, तो दोनों को इक्वल कर दीजिए। सो आंसर के इक्वल टू कितना, सेवन बाई टू। तो ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, ऐसा क्वेश्चन जो है सी यू ई टी में पूछा जाता है, ठीक है ना। नेक्स्ट देखिए आपके पास क्या दिया, टू की power x plus two minus sixteen और फोर की power x minus sixteen, x is not equal to two. Okay, कह रहा है कि x इक्वल टू टू पर कंटिन्यूस है तो एल एच एस, ओके तो सॉरी हमको के की वैल्यू निकालनी है, तो L H S equal L H L equal to R H L equal to F two. तो एल एच एल निकालने का तरीका लिमिट टू पर, this is equals to limit two to the power x into two power two minus two की पावर फोर अपॉन फोर की पावर एक्स माइनस फोर का स्क्वायर। तो इसको सॉल्व करते हैं तो limit x tends to two, four common ले लिया, टू की पावर एक्स माइनस फोर और टू की पावर एक्स का स्क्वायर माइनस फोर का स्क्वायर, इसको ब्रेक कर देंगे। फोर कॉमा लेने के बाद टू की power x minus four, two की power x minus four cancel, four upon कितना हो गया? टू की पावर एक्स प्लस फोर, और एक्स की वैल्यू क्या है? Limit x tends to two है, तो ये कितना हो गया? One upon four by four plus four, two की पावर टू आ गया ना, तो फोर बाई फोर एट हो गया, four four by four plus four eight हो गया, और four by eight equals to कितना हो जाएगा आपके पास में? टू हो जाएगा। तो सॉल्व कर लीजिए, इजी क्वेश्चन है, ओके, एनडीए कैटेगरी का क्वेश्चन है, इजी क्वेश्चन, डन। चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें कह रहा है कि ये आपके सामने फंक्शन है और x इक्वल टू जीरो पर कंटिन्यूस है, तो आपको यहाँ पर के की वैल्यू फाइंड करनी है। इन सभी क्वेश्चन में आपको जो है के की वैल्यू फाइंड करनी है, तो कैसे करेंगे देखिए। तो देखिए अपने फंक्शन को ये दिया हुआ है x इक्वल टू जीरो पर कंटिन्यूस, तो मैं क्या करता हूँ x less than zero, x greater than zero, इन दोनों पर लिमिट फाइंड करता हूँ और x इक्वल टू जीरो पर फंक्शन की वैल्यू निकालता हूँ। तो x इक्वल टू जीरो किससे निकलेगा, इससे निकलेगा। तो x इक्वल टू जीरो पर कितना आएगा, टू इंटू जीरो और प्लस का one upon zero minus one, मतलब कितना आएगा माइनस वन, मतलब f of zero equal to कितना आ रहा है यहाँ पे, माइनस वन आ रहा है। अब हम स्टार्ट करते हैं लेफ्ट हैंड लिमिट से। तो लेफ्ट हैंड लिमिट निकालने के लिए यहाँ पे देखिए, देखिए यहाँ पे f zero equal to minus one इसने पहले निकाल दिया। अब limit x tends to zero minus पे लेफ्ट हैंड लिमिट निकालता हूँ मैं, तो कैसे करेंगे इसको, रेशनलाइजेशन पहले करके फंक्शन को सिंप्लीफाई कर लिया और फ़ंक्शन सिंप्लीफाई करने पर ऊपर जो दिया हुआ है देखिए किस तरीके से आ गया टू के एक्स और ब्रैकेट में एक्स और यहाँ पे कितना वन प्लस के एक्स और वन माइनस के एक्स। तो एक काम करो, एक्स से सबसे पहले एक्स को कैंसिल कर दो। अब ये फंक्शन आपका बन चुका है। अब x tends to zero minus है, limit x tends to zero minus यानी x equal to zero minus h put कर दो, और अगर x टेंड्स टू जीरो तो h is also tends to zero कर दो, तो एच टेंड्स टू जीरो और जहाँ जहाँ एक्स है वहाँ जीरो माइनस एच, तो पुट करने पर कितना आ गया के, तो आंसर के की वैल्यू कितनी आएगी माइनस वन, क्योंकि अगर एग्जिस्ट करेगा फंक्शन तो लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट की वैल्यू फंक्शन के इक्वल होगी और के इक्वल टू कितना होगा माइनस का वन। चलिए फोर्टीन क्वेश्चन देखते हैं। X is not equal to zero पर वैल्यू कितनी दी है अपने पास में, one minus k x upon x sine x है और एक्स इक्वल टू जीरो पर वन बाई टू है, तो आपको के की वैल्यू फाइंड करना है। ओके, तो ये क्वेश्चन भी एनडीए के लिए बढ़िया है। वैसे तकरीबन सारे क्वेश्चन बहुत अच्छे हैं, इसमें ऊपर जो क्वेश्चन दिया गया ये भी बहुत बढ़िया है और आई बिलीव कि सीबीएसई लेवल में ये क्वेश्चन बहुत फिट बैठता है। चलिए फिलहाल अगला क्वेश्चन कर रहे हैं। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, one minus k x upon x sine x, x is not equal to zero और एक्स इक्वल टू जीरो पर वन बाई टू, तो हम limit x tends to zero minus और जीरो प्लस निकालते हैं। सबसे पहले लेफ्ट हैंड लिमिट निकालते हैं, तो one minus cos k minus x की जगह क्या रखेंगे, जीरो माइनस एच, तो one minus cos k h upon h sine h. Okay, तो one minus cos k h equal to कितना होता है, Two sine square K H by two हो जाएगा, ओके, और एच साइन एच हो जाएगा, ओके। तो अब देखिए यहाँ पे हम क्या करते हैं, देखिए हमारे पास sine K H by two है और एच साइन एच है हमारे पास में, तो इसको हमको सिंप्लीफाई करना पड़ेगा, थोड़ा सा इस पर मेहनत करनी पड़ेगी। देखिए करना क्या है आपको, आपके पास देखिए यहाँ पे के एच बाई टू है, आपने के एच बाई टू का डिवाइड कर दिया है ना, और के एच बाई टू दो बार डिवाइड कर दिया इसमें, इसके साथ में, और K H K square K square H square by four, क्योंकि आपने दो बार K H by two K H by two का नीचे डिवाइड किया है, तो K H by K H by two K H by two का ऊपर भी मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा। देखिए आपके पास में ये जो बनेगा एक्चुअली इस तरीके से बनेगा आपके पास में, इसको ऐसे समझो आप, यहाँ पर थोड़ा सा ऐसा लिखा है कि आपको समझ में आने में दिक्कत होगी। सबसे पहले टू को आप बाहर कर दो, ओके, और ये अपने पास है कितना sine K H by two, तो अपॉन में के एच बाई टू का डिवाइड कर दो और साथ में एक और के एच बाई टू का डिवाइड कर दो, तो ये क्या बन गया स्क्वायर। अब देखो आपके पास एक एच ऑलरेडी, इसको यहाँ रख दो और आपने जो डिवाइड किया उसका मल्टीप्लाई कर दो ऊपर, तो K square H square upon कितना नीचे आएगा फोर, और यहाँ पर आपके पास में कितना बैठा हुआ देखिए ऊपर, आपके पास में ऊपर बैठा हुआ है, नीचे बैठा हुआ है एक साइन एच, तो यहाँ पे कितना है साइन ऑफ एच, ये कर दो। अब एक एच से एक एच कैंसिल कर दिया तो आपके पास क्या ऊपर बन गया, देखो ये चीज़ कितनी हो जाएगी वन हो जाएगी, तो two into one multiply by K square upon four, और एच अपॉन साइन एच भी कितना होता है वन होता है, तो कुल मिला के के स्क्वायर बाई टू आ गया। के स्क्वायर बाई टू जो लेफ्ट हैंड लिमिट आपने निकाली वो कितनी आ गई के स्क्वायर बाई टू। अब एक्स इक्वल टू जीरो पर वैल्यू कितनी है वन बाई टू, मतलब K square by two equal to कितना हो गया वन बाई टू, तो के से इससे कैंसिल हो गया, okay. So K square by two equal to one by two, तो के इक्वल टू कितना हो गया प्लस माइनस वन, तो आंसर इसका कितना हो गया K equal to plus minus one. तो आराम से इसको सॉल्व कीजिए आप लोग, थोड़ा सा मेहनत लगेगी इस क्वेश्चन में, बट फाइनली ये सॉल्व हो जाएगा, ओके। चलिए करिए इसको जल्दी से, ये थोड़ा सा बढ़िया क्वेश्चन है, ओके, और ये एनडीए लेवल का क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो लेफ्ट और लेफ्ट क्योंकि आपको खुद ही कह रहा फंक्शन कंटिन्यूअस है, तो आपको बेवजह राइट हैंड लिमिट निकालने की यहाँ पर कोई ज़रूरत नहीं है, कोई राइट हैंड लिमिट निकालने की कोई बात ही नहीं है यहाँ पे, आप सीधे लेफ्ट हैंड लिमिट से ही आप काम चला सकते हो। लेफ्ट हैंड लिमिट ऑफ फंक्शन की वैल्यू इक्वल कर दो या right hand limit of function की वैल्यू इक्वल कर दो, तो आपका बात काम चल जाएगा। चलिए अगला देखिए, कह रहा है कि for prove that f is a function defined by this is remain discontinuous at x equal to zero regardless of choice of k. K की वैल्यू से कोई मतलब नहीं है, ये हमेशा डिसकंटिन्यूअस होगा। तो कुल मिला के क्या करना है आपको, एल एच एल और आर एच एल पर आपको काम करना है। तो एल एच एल और आर एच एल पर आपको काम करना है। तो आर एच एल में क्या होगा, ये देखिए जीरो माइनस एच हो जाएगा, तो इसको सॉल्व करिए तो वैल्यू कितनी आ जाएगी माइनस वन, और एल एच एल पे वैल्यू आ जाएगी सॉरी माइनस वन और आर एच एल पे वैल्यू कितनी आ जाएगी प्लस वन तो मतलब कोई आपका एफ़ ज़ीरो का चांस ही नहीं मिला, क्योंकि लिमिट से ही दोनों क्या आ गया अनइक्वल आ चुका है। अब आप दोनों को सॉल्व करके आपने देखिए वैल्यू निकाल ली है तो plus minus plus one और माइनस वन आ रही मतलब कि फ़ंक्शन जो होगा, कैसा होगा डिसकंटिन्यूस होगा and regardless the choice of the k it will be discontinuous so this is done now question क्या है? Find the values if a and b such that function defined by this is continuous at x equal to four अगर ये function x equal to four पर कंटिन्यूस है आपको तो कह रहा है कि बताइए क्या होगी ए की और बी की वैल्यू ठीक है ना? तो कंटिन्यूस है x equal to four पर मतलब कि फोर पर वैल्यू लेस देन फोर पर लिमिट लेफ़्ट हैंड लिमिट और फोर पर राइट हैंड लिमिट के क्या होगी इक्वल होगी। तो चलिए यहाँ पर बस कुछ करनी करना नहीं है। आपको फोर पर लेफ़्ट हैंड लिमिट निकालनी है तो फोर पर लेफ़्ट हैंड लिमिट इस फ़ंक्शन से निकलेगी। तो क्या करोगे x equal to four minus h रख दोगे, है ना? फोर फोर से लेस तो x equal to four minus h h tends to zero solve किया आपने कितना आ गया? माइनस वन प्लस ए फिर आपने लेफ़्ट हैंड लिमिट निकाली तो x equal to four plus h रख के कितना आ गया? वन प्लस बी ओके तो आपकी लेफ़्ट हैंड लिमिट कितनी आई है? Minus one plus a equal to होगा कितना? One plus b equal to जो फोर पर वैल्यू दी गई है फ़ंक्शन की, वो कितनी है? A plus b a plus b okay तो आइडियली ये फ़ंक्शन आपका बनेगा। Minus one plus a equal to one plus b equal to this okay तो इसको आप एक ही इक्वेट करके आप आंसर निकाल सकते हो। देखिए minus one plus a equal to a plus b यदि आप कर दें ए से ए क्या हो जाएगा? कैंसिल तो बी की वैल्यू कितनी आ गई? माइनस वन ठीक है ना? और दूसरा minus one plus a equal to a plus b दूसरा b one plus b equal to a plus b आपने कर दिया तो बी से बी कैंसिल हो गया तो ए की वैल्यू कितनी आ चुकी है? वन तो ए की वैल्यू यहाँ देखिए वन आ चुकी है और बी की वैल्यू कितनी? माइनस वन तो क्वेश्चन बहुत ईजी है, आप लोग इसको ज़रूर करिए, बहुत ही ईजी क्वेश्चन है एंड अच्छा क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम्स के लिए, ठीक है ना? बढ़िया क्वेश्चन लगाइए। इसके पहले भी जो क्वेश्चन था, ये भी मस्त क्वेश्चन है, एक स्पेशली टेट एग्जामिनेशंस के लिए बहुत फ़ायदेमंद ये क्वेश्चन रहेगा आप लोग को। तो स्पीड बढ़ती जाएगी धीरे धीरे आप लोग की, ऐसे क्वेश्चन करते जाइए। देखिए अगला क्वेश्चन देखिए, कह रहा है the function this is find the point of discontinuity of the composite function f of f x. तो सबसे पहले आपके पास एफ एक्स ही दिया गया है और आपको कंपोजिट फ़ंक्शन निकालना है एफ ऑफ़ एफ एक्स। तो f x equal to one upon x, x plus two है, तो एफ ऑफ़ एफ एक्स यानी one f function of one by x plus two. तो कैसे सॉल्व करेंगे? One upon one plus x by two plus two that is equal to one upon x one plus two x plus four, okay, और one plus two x plus four और मल्टीप्लाई बाई एक्स बाई टू, तो x plus two upon two x plus five. अब कह रहा है कि डिसकंटिन्यूटी कहाँ है, तो आपको पता है कि डिसकंटिन्यूटी वहाँ होती है जहाँ पर डिनोमिनेटर जीरो के इक्वल होता है, तो डिसकंटिन्यूटी कहाँ होगी? यहाँ पे x equal to minus five by two पर, क्योंकि यहाँ पे डिनोमिनेटर को जीरो कर दोगे तो फंक्शन क्या हो जाएगा? डिसकंटिन्यूअस हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन हो चुका है कम्प्लीटली वन मार्क्स का। गुड क्वेश्चन है ये। ओके एंड आपका जो सी यू ई टी एग्जामिनेशन में ऐसे सिंपल टाइप के क्वेश्चन जो बहुत ही अल्ट्रा सिंपल होते हैं, वो सी यू टी एग्जामिनेशन में आते हैं। Next find all point of discontinuity of the function f t is equal to one upon t square plus t minus two where t is equal to one upon x minus one. तो भाई जहाँ पे टी है वहाँ पे एक्स माइनस वन रख दीजिए, तो इसको सिंप्लीफाई कर लीजिए और कुछ नहीं आपको सिंप्लीफाई करना बाद में, तो आपके पास कितना आ गया, आपके पास में आ गया वन अपॉन ब्रैकेट में है minus of two x square minus five x plus two, तो इसको आपने ब्रैकेट में फैक्टराइज कर लिया और एक पार्ट इसका ज़ीरो कर दो, एक पार्ट इसका ज़ीरो कर दो, तो आपके पास दो पॉइंट ऑफ डिसकंटिन्यूटी आ जाएंगे, क्योंकि डिसकंटिन्यूटी के लिए डिनोमिनेटर क्या होना चाहिए, ज़ीरो होना चाहिए, तो आपका ये आंसर इस तरीके से आ जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर एटीन जो है वो भी आपका हो गया डन कंप्लीट। ओके, तो इस तरीके से इसको आप कर सकते हैं। क्वेश्चन लेंदी दिखने में बट है कंसेप्चुअली बहुत इजी क्वेश्चन है, कोई भी दिक्कत इनमें आपको नहीं जाएगी। ओके चलिए अगला देखिए, कह रहा है show that the function is continuous at x equal to pi. अब देखो भाई इसमें क्या है कि ये दो एक्चुअली मॉडुलस फंक्शन और उसका मॉडुलस के अंदर ये फंक्शन है, तो एक फंक्शन आप मान लो मॉड ऑफ एक्स, दूसरा मान लो sine x plus cos x, तो दो फंक्शन का एक कंपोजिशन है एच ऑफ जी एक्स का। ओके तो देखो एक्चुअली दो जी एक्स भी कंटिन्यूस है और एच एक्स जो मॉड एक्स है वो भी कंटिन्यूस है, और दो फंक्शन का कंपोजिशन जो होता है, सॉरी दो कंटिन्यूस फंक्शन का कंपोजिशन, कंपोजिशन ही है ना ये दो फंक्शन कंटिन्यूस फंक्शन का, सो ये भी क्या होगा आपका कंटिन्यूस फंक्शन ही होगा। ओके बिकॉज ये क्या है, दो कंटिन्यूस फंक्शन का कंपोजिशन है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखते हैं अपने पास में। ओके क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थोड़ी सी मेहनत लेगा क्योंकि इसमें ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन इन्वॉल्व है, इसको हम लोग करते हैं। ओके दोस्तों, तो ये अभी लेक्चर को इसी पर यहीं पर समाप्त करते हैं। इसके बाद अगली क्लास में हम इसके आगे कंटिन्यू करेंगे इस अपनी क्लास को। Thank you so much for being with Lokesh sir unlimited study zone. Bye bye.